नमस्कार, Kahani Sangrah में हमारी सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, हमारे hindudharma में स्नान का बड़ा ही महत्व माना जाता है। भले ही दर्शकों जमाना बदल गया हो, पर लोग नियमित रूप से ही भले ही नदी तालाब आदि में स्नान नहीं कर पाते हों, परंतु त्योहारों पर कुंभ स्नान, गंगा स्नान आदि के लिए आज भी लोगों में उत्साह देखते ही बनता है। हमारे शास्त्रों में स्नान को लेकर अनेक नियम बतलाए गए हैं, जिनको लेकर तीन प्रकार के नियम बतलाए गए हैं तथा ये भी बताया गया है कि स्नान को लेकर हमें क्या-क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, अन्यथा हम ग्रह दोषों से लेकर कई पाप के भागीदार बन जाते हैं। आइए इसी संदर्भ में विस्तार से जानें। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दर्शकों, आज हम आपको स्नान की कथा तथा कौन सा स्नान क्या गलती न करें जिससे हमारा स्नान सार्थक माना जाए। दर्शकों, सर्वप्रथम स्नानों में बारी आती है ऋषि मुनि के स्नान की। यह स्नान सुबह ब्रह्म मुहूर्त में सुबह चार बजे से पाँच बजे के बीच किया जाता है। शास्त्रों में इस स्नान को सर्वोत्तम स्नान की संज्ञा दी गई है। जो भी प्राणी ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करता है उसे बल, बुद्धि और आरोग्य की प्राप्ति होती है। साथ ही घर में सुख और समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। अब बारी आती है देव स्नान की, जो प्रातः पाँच बजे से छह बजे के बीच किया जाता है। हमारे शास्त्रों में स्नान उत्तम श्रेणी का माना जाता है। जो भी मनुष्य इस समय स्नान करता है उसे यश, कीर्ति, धन, वैभव व उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। इसके बाद बारी आती है मानव स्नान की, जो सुबह छह बजे से आठ बजे के बीच किया जाता है। यह स्नान हमारे शास्त्रों के अनुसार सामान्य स्नान की श्रेणी के अंतर्गत आता है। जो भी मनुष्य मानव स्नान करता है उसे कार्यों में सफलता, उत्तम सूझबूझ तथा परिवार में एक रूपता आदि निम्न फलों की प्राप्ति होती है। हमारे शास्त्रों में इसके बाद स्नान करना वर्जित बताया गया है। ये स्नान राक्षसी स्नान की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। जो भी स्नान राक्षसी स्नान करता है उसके जीवन में आलस, दरिद्रता, रोग, शोक, भय और हमेशा ही परेशानियों से घिरा रहता है। तो दर्शकों, अब तो सोचिए कि आप कौन सा स्नान करना पसंद करेंगे। इसके अलावा अब हमें यह भी जान लेना चाहिए कि हमें स्नान करते समय कौन सी गलतियों से बचना चाहिए। हमारे पद्म पुराण के अंतर्गत स्नान से संबंधित एक कथा बताई गई है। हेमंत ऋतु में vindravan की gopiya सुबह यमुना स्नान करने जाती थीं और स्नान करते समय मन ही मन में भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का स्मरण करती थीं, लेकिन उसकी साधना में त्रुटि थी। वे शास्त्र मान्यताओं का उल्लंघन करके नग्न अवस्था में स्नान करती थीं। यद्यपि वे इस बात से अज्ञान थीं कि नग्न स्नान शास्त्रों में दोष माना जाता है। इसी कारण एक दिन भगवान श्री कृष्ण ने वहां प्रकट होकर उनके वस्त्रों को चुराकर वृक्ष पर बैठ गए और जब गोपियों को पता चला तो उन्होंने कन्हैया से कहा, कान्हा हमारे वस्त्र हमें वापस दे दो। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा, आप बाहर आकर स्वयं अपने वस्त्र वापस ले सकती हो। उन्होंने सोचा, कान्हा हमारे साथ हास्य परिहास कर रहे हैं। जब काफी देर हो गई, भगवान श्री कृष्ण ने वस्त्र वापस नहीं दिए तो उन्होंने यशोदा मैया से शिकायत करने को कहा। कान्हा ने फिर भी उन्हें वस्त्र वापस नहीं किए। अंततः गोपियों को समझाकर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, जिस प्रकार आप नग्न होकर हमारे सामने आने से लज्जा महसूस करती हो, उसी प्रकार जल में नग्न स्नान करने से वरुण देव का अपमान होता है और वे पुण्य की अपेक्षा पाप की भागीदार हो जाती हो। तब गोपियों को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने वरुण देवता से अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी। यही वजह है हमारे शास्त्रों में निर्वस्त्र स्नान के लिए मना की जाती है। यह वस्त्र हरण की लीला भगवान श्री कृष्ण ने तब की थी जब वो महज छह वर्ष के थे। गरुड़ पुराण के अनुसार जब आप स्नान करते हो तो राक्षस के रूप में आपके पितृ आपके आसपास ही होते हैं और वे आपके और वे आपके वस्त्रों से गिरने वाले जल को पीने से उन्हें तृप्ति मिलती है। किंतु जब आप निर्वस्त्र स्नान करते हो तो आपके पितृ आपसे नाराज होते हैं और आपको पितृ दोष लग जाता है, जिस कारण आपके बल, तेज और विभिन्न प्रकार के दुख प्राप्त होते हैं। आइए जानें हम कौन-कौन सी गलती करने से बचें। जो भी लोग पानी की बर्बादी करते हैं उनसे वरुण देव रुष्ट होते हैं और जातक को भिन्न प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इतना ही नहीं, जो लोग स्नान घर में स्नान करने के बाद गंदा पानी छोड़ देते हैं वे चंद्र पीड़ा और rahu ketu की बाधा से ग्रस्त रहते हैं। वैसे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार rahu ketu को छाया ग्रह माना जाता है, जो एक राशि में 18 महीने तक रहते हैं और जातक को सर्पकाल जैसी पीड़ा पहुंचाते हैं। इतना ही नहीं, ये चाहें तो रातों रात आदमी को राजा से रंक बना देते हैं। इतना ही नहीं, स्नान के समय मलमूत्र विसर्जन, देर तक स्नान करना या किसी नहाती हुई स्त्री को वासना भरी दृष्टि से देखना अपराध है, जिसकी हमारे शास्त्रों में मनाही है। किंतु फिर भी मनुष्य इन नियमों का उल्लंघन करता है तो वह विभिन्न प्रकार के देवी बाधाओं से ग्रस्त हो जाता है। तो दर्शकों, ये थे स्नान संबंधी नियम जिनका पालन मनुष्य को पूर्ण निष्ठा के साथ करना चाहिए। इसी के साथ हमारी यह जानकारी भी यही समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारी नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके।